10 अक्टूबर 1990 को जन्मी Rakul Preet Singh एक बहुमुखी भारतीय अभिनेत्री हैं जो हिंदी, तेलुगु और तमिल फिल्मों में अपने काम के लिए जानी जाती हैं। एक दशक से अधिक के करियर के साथ उन्होंने कई प्रशंसाएं हासिल की हैं, जिनमें एक South Indian International Movie Award के साथ साथ प्रतिष्ठित Filmfare Awards South में चार नामांकन भी शामिल हैं। प्रारंभिक जीवन। Rakul Preet Singh नई दिल्ली के एक पंजाबी सिख परिवार से हैं। उन्होंने Army Public School Dhaula Kuan में पढ़ाई की और बाद में Jesus and Mary College से गणित में डिग्री हासिल की। अपने पिता के सेना अधिकारी के रूप में सेवारत होने के कारण अनुशासित माहौल में पली रकुल के छोटे भाई Aman Preet Singh भी फिल्म राम राज्य से बॉलीवुड में डेब्यू करने के लिए तैयार हैं। करियर की शुरुआत 2009 से 2014 उदास स्माइली। मनोरंजन उद्योग में रकुल की यात्रा 18 साल की उम्र में शुरू हुई जब उन्होंने मॉडलिंग में कदम रखा। 2009 में उन्होंने कन्नड़ फिल्म गिल्ली से अभिनय की शुरुआत की, जो सेल्वाराघवन की सात जी रेनबो कॉलोनी की रीमेक थी। शुरुआत में इसे अतिरिक्त पॉकेट मनी कमाने के साधन के रूप में देखने के बावजूद उन्हें अपने प्रदर्शन के लिए आलोचनात्मक प्रशंसा मिली। अपनी डिग्री पूरी करने और 2011 फेमिना मिस इंडिया प्रतियोगिता में भाग लेने के एक संक्षिप्त अंतराल के बाद, जहां उन्होंने कई उपशीर्षक जीते, रकुल फिल्मों में लौट आईं। उन्होंने केराटम 2011 और थड़ियारा थाक्का 2012 जैसी तेलुगु और तमिल फिल्मों में अभिनय किया, सीमित स्क्रीन समय के बावजूद ध्यान आकर्षित किया। तेलुगु सिनेमा में निर्णायक 2015 से 2018 उदास स्माइली। तेलुगु सिनेमा में रकुल को सफलता लौक्यम 2014, सर्रेनोडु 2016 और नन्नकु प्रेमथो 2016 जैसी हाई प्रोफाइल परियोजनाओं से मिली। इन फिल्मों में उनके प्रदर्शन ने उन्हें प्रशंसा दिलाई, जिसमें South Indian International Movie Awards में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री तेलुगु का पुरस्कार भी शामिल है। बाद के वर्षों में रकुल ने महेश बाबू के साथ स्पाइडर 2017 और कार्थी के साथ थीरन अधिगाराम ओंड्रू 2017 जैसी फिल्मों के साथ अपनी सफलता जारी रखी। उनकी बहुमुखी प्रतिभा को नीरज पांडे द्वारा निर्देशित हिंदी फिल्म अय्यारी 2018 के साथ और अधिक प्रदर्शित किया गया। करियर में उतार चढ़ाव दो शून्य एक नौ वर्तमान।
2010 के अंत में रकुल ने अजय देवगन के साथ दे दे प्यार दे 2019 और मरजावा 2019 जैसी फिल्मों के साथ हिंदी सिनेमा में कदम रखा, जहां उन्हें अपने प्रदर्शन के लिए प्रशंसा मिली, वहीं बॉक्स ऑफिस परिणाम अलग-अलग रहे। 2021 में रकुल ने चेक और सरदार का ग्रैंडसन जैसी फिल्मों में अभिनय किया। समीक्षकों द्वारा प्रशंसित छतरीवाली 2023 सहित उनकी विविध भूमिकाओं ने उनकी अभिनय क्षमता का प्रदर्शन किया। वर्ष 2022 में रनवे 34 इंच और डॉक्टर जी जैसी फिल्में आईं, दोनों को मिश्रित समीक्षा मिली। व्यक्तिगत जीवन और अन्य प्रयास। Rakul Preet Singh की निजी जिंदगी में अभिनेता और निर्माता जैकी भगनानी के साथ रिश्ता शामिल है। वह सक्रिय रूप से परोपकार में संलग्न हैं। तेलंगाना सरकार द्वारा बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ कार्यक्रम के लिए ब्रांड एम्बेसडर के रूप में कार्यरत हैं। कोविड 19 संकट के दौरान उन्होंने गुरुग्राम में परिवारों को भोजन उपलब्ध कराने और राहत प्रयासों के लिए क्राउडफंडिंग में भाग लेने में योगदान दिया। अपने अभिनय करियर के अलावा रकुल विभिन्न उद्यमों में शामिल हैं। वह एफ पैंतालीस ट्रेनिंग के तीन कार्यात्मक प्रशिक्षण जिम की मालिक हैं। उन्होंने स्टारिंग यू ऐप की सहस्थापना की और लक्ष्मी मांचू के चैरिटी फैशन शो जैसी धर्मार्थ गतिविधियों से जुड़ी रही हैं। सार्वजनिक छवि। Rakul Preet Singh ने खुद को तेलुगु सिनेमा में सबसे लोकप्रिय अभिनेताओं में से एक के रूप में स्थापित किया है। उन्हें उनके प्रभाव के लिए पहचाना गया है। फोर्ब्स ने 2021 के लिए दक्षिण सिनेमा में इंस्टाग्राम पर भारत के सबसे प्रभावशाली सितारों में सत्रहवीं रैंकिंग दी है। फिल्मफेयर और अन्य प्रकाशनों ने उनकी प्रभावशाली फिल्मोग्राफी की प्रशंसा की है। उन्हें दक्षिण भारतीय सिनेमा और बॉलीवुड दोनों में सफलतापूर्वक नेविगेट करने वाला एक बैंकेबल अभिनेता बताया है। टाइम्स की मोस्ट डिजायरेबल वुमन सूची और हैदराबाद टाइम्स की 30 मोस्ट डिजायरेबल वुमन सूची में उनकी उपस्थिति उनकी लोकप्रियता को और उजागर करती है। रकुल ईवा, लिबर्टी शूज और एक्सेस हर जैसे ब्रांडों के लिए एक लोकप्रिय सेलिब्रिटी एंडोर्सर भी रही हैं। फिल्मोग्राफी और पुरस्कार। Rakul Preet Singh की फिल्मोग्राफी में कई भाषाओं में विविध प्रकार की परियोजनाएं शामिल हैं। उन्हें कई नामांकन और पुरस्कार प्राप्त हुए हैं, जिनमें सिनेमा अवार्ड्स और South Indian International Movie Awards में जीत शामिल हैं।
फिलहाल रकुल के पास निर्माण के विभिन्न चरणों में कई परियोजनाएं हैं, जिनमें इंडियन दो इंच और अयालान, एक तमिल Telugu द्विभाषी शीर्षक 31 अक्टूबर लेडीज नाइट और आगामी फिल्म मेरी पत्नी का रीमेक जैसी तमिल फिल्में शामिल हैं। निष्कर्षतः भारतीय फिल्म उद्योग में Rakul Preet Singh की यात्रा उनके समर्पण, बहुमुखी प्रतिभा और विभिन्न भाषाओं और शैलियों में अपनी छाप छोड़ने की क्षमता को दर्शाती है। फिल्मों की आशाजनक लाइनअप और स्क्रीन से परे निरंतर योगदान के साथ वह मनोरंजन उद्योग में एक प्रमुख हस्ती बनी हुई हैं।